इसी तरह बहुत से ताल ऐसे हैं जो कि जैसे खुसी का महौल है आप देखते होंगे तो कुछ सितार के साथ क्या बसने लगता है कि खुसी का महौल चलगा है तो हमें उस sound quality को समझते हुए उस flavor को देखते हुए उस प्रसंग को देखते हुए कैसा चला है अब जैसे कभी-कभी आप देखेंगे कि कुछ महौल बहुत गरम है कुछ लडाई जगड़े का महौल चला है तो इस type के बजने लगते हैं इस type के rhythm बजने लगते हैं तो जैसे जैसे प्रसंग आते हैं खुदी एहसास होने लगता है अंदर से कि मैं क्या करूं क्या बजाओं कुछ के साथ हुआ अटेच होने लगे और इस प्रकार करके हम बहुत से rhythm से भी background music दे सकते हैं आप बहुत सी आवाज निकाल सकते हैं